Hello students, welcome to Magnet Brains. आज से हम शुरू करने जा रहे हैं अपनी class 9th का hindi course B. तो इस बी में जो हमने सबसे पहले लिया है वो है हमारी संचयन बुक। आप सभी को पता है कि इसमें हमारी दो बुक्स चलती हैं, आपकी एक स्पर्श और एक संचयन। संचयन बुक जो है वो हमारी स्टोरीज होती है, गद्य विधा में ही रहती है और जो है इसमें सिर्फ स्टोरीज रहती हैं, और स्पर्श में हमारा गद्य भी रहता है और काव्यखंड भी रहता है। तो इसमें स्पर्श में जो हम सबसे पहला हमारा, सॉरी संचयन में जो हमारा सबसे पहला पार्ट है वो है Gillu. Gillu जो है ये कहानी लिखी हुई है हमारी जो महादेवी वर्मा जी ने। महादेवी वर्मा जी को प्राणियों से बहुत ज़्यादा प्यार था, कहने का मतलब जानवरों से बहुत ज़्यादा प्यार था। तो क्या हुआ, उनके पास बहुत सारे जानवर थे। उनके पास जैसे अभी जो हम कहानी पढ़ने जा रहे हैं ये एक गिलहरी की कहानी है, किस तरीके से वो गिलहरी उनके पास आई, उन्होंने उसकी देखभाल करी, कितने अच्छे से उनके साथ रहती थी, सब कुछ। फिर उसके बाद में वो किस तरीके से उनको छोड़ के चली गई, अर्थात मतलब उसका मृत्यु हो जाती, क्योंकि गिलहरी का जीवन बहुत ही छोटा होता है, मात्र दो साल का होता है। तो वो कैसे मृत्यु को प्राप्त हो गई, उनको कितनी तकलीफ हुई, ये सारा जो जितनी भी चीज़ें पूरी है इन्होंने इस कहानी में लिखी हुई है। महादेवी वर्मा जी की ऐसी एक और, जैसे जैसे आप आगे क्लासेस में जाएंगे उनके बारे में उनकी कहानियां और भी अधिक पढ़ेंगे तो आप जानेंगे। उनकी एक हिरनी थी जिसका नाम सोना था, उनके पास एक जिराफ भी था। तो मतलब उन्होंने बहुत सारे जो है प्राणी पाले हुए थे, एक कुत्ता था मोती। तो वो सब के बारे में इन्होंने कहीं ना कहीं अपने जितनी भी कहानियां हैं इन सब के बारे में कहीं ना कहीं पर थोड़ा थोड़ा सा वर्णन इनके बारे में किया है। जैसे ये पूरी एक कहानी जो है ये हम लोग पढ़ेंगे किसके बारे में, Gillu के बारे में। तो चलिए देखना पढ़ना शुरू करते हैं कि इस कहानी में हमको क्या-क्या देखने को मिलता है। इस पाठ में लेखिका महादेवी वर्मा का एक छोटे चंचल जीव गिलहरी के प्रति प्रेम झलकता है। अब गिलहरी तो चंचल होती है, कभी फर्र से यहाँ चढ़ जाना, वहां चढ़ जाना, भागना दौड़ना, तो वो कभी एक जगह रुकती नहीं और इंसानों के पास तो बिल्कुल भी नहीं आती। लेकिन महादेवी वर्मा के साथ उनका बहुत अटैचमेंट था उस गिलहरी का। तो क्यों अटैचमेंट था भाई, प्राणी भी प्यार की भाषा जानते हैं। जब हमको हमको जहीं जहाँ से प्यार मिलेगा जानवरों को, वो हमेशा वहाँ अटैच हो जाते हैं, वहाँ कभी उनको हार्म नहीं करेंगे और हमेशा उसकी तरफ वफादार रहते हैं। तो वो एक चंचल सी गिलहरी किस तरीके से आई, उन्होंने इस पाठ में उसके विभिन्न क्रियाकलापों और लेखिका के प्रति उसके प्रेम से हमें अवगत कराया है। क्रियाकलाप मीन्स मतलब उसका पूरे दिन की दिनचर्या क्या रहती थी, वो कैसे उठती, खाती पीती, टहलती, चंचल करती, और प्लस गिलहरी उनके खिलाफ मतलब Gillu उनके खिलाफ उनके पास कितना ज़्यादा उनके साथ प्रेम रखती थी।
जो है वो सारी चीजें इस पार्ट में हम देखेंगे। उन्होंने गिलहरी जैसे लघु जीव के जीवन का बड़े अच्छे ढंग से चित्रण किया है। छोटा सा जीव है, उसका जीवन भी लघु ही होता है क्योंकि बहुत ज़्यादा लंबा जीवन नहीं होता, मात्र दो साल का होता है। तो उसका चित्रण इस छोटे से पार्ट में उन्होंने कैसे किया है इसको यहाँ पर दर्शाया गया है। एक दिन लेखिका की नजर बरामदे में गिलहरी के एक छोटे से बच्चे पर पड़ी जो शायद घोंसले से गिर गया होगा, जिसे दो कौवे मिलकर अपना शिकार बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो क्या हुआ कि वो अपने बरामदे में निकले तो एक छोटा सा गिलहरी का बच्चा जो है वो पड़ा हुआ था, शायद कहीं अपने घोंसले से गिर गया या जहां से भी है अपने परिवार से बिछड़ गया था। तो दो कौवे उसको खाने की तैयारी में थे कि किस तरीके से उस बच्चे को खा लिया जाए, क्योंकि भाई प्राणियों में तो रहता है, एक कमजोर हुआ तो दूसरा उसके ऊपर हमला करके उसको खत्म कर देता है। तो गिलह इस उन्होंने उस बच्चे को देखा, गिलहरी के बच्चे को। लेखिका गिलहरी के बच्चे को उठाकर अपने रूम में ले आई और कौवे की चोंच से घायल बच्चे का मरहम पट्टी किया। तो क्या हुआ, अब थोड़ा सा तो कौवे ने चोचो चोच मारी थी तो उसकी मरहम पट्टी करी, यानी कि उसको बैंडेज वगैरह किया, जो भी जख्म थे सब उसको जो है साफ करके उसमें दवाई वगैरह लगाई। कई घंटे के उपचार के बाद मुंह में एक पानी पानी टपकाया जा सका। मतलब वो अब बेहोश था, समझ नहीं आ रहा था, तो कई घंटे के उपचार करने के बाद में उसको थोड़ा सा होश आया तो उसने एक बूंद पानी जो है वो अपने हलक से नीचे लिया। तीसरे दिन वह इतना अच्छा हो गया कि लेखिका की उंगली अपने पंजे में पकड़ने लगा, यानी कि अब उसके अंदर ताकत आ गई तो वो अपने छोटे छोटे पंजों से है जो वो लेखिका की उंगली को पकड़ने लगा था। तीन चार महीने में उसके चिकने रोए, झब्बेदार पूंछ और चंचल चमकती आंखें सभी को आश्चर्य में डालने लगी। अब बच्चा बहुत छोटा था तो उस समय ना उसके रोए थे ना खुश थे, एकदम सादा जैसे स्किन रहती है ना वैसे था। फिर तीन चार महीने में उसको खूब अच्छी चिकनीदार जैसी उसकी होती है स्किन वैसी वो हो गई, उसके बाल निकल आए और खूब उसकी पूंछ कितनी बड़ी, उसके शरीर के बराबर ही उसकी पूंछ होती है लंबी सी और खूब झब्बेदार होती है, उसमें खूब सारे बाल होते हैं, वैसी उसकी पूंछ हो गई। लेखिका ने उसका नाम Gillu रखा। अब कुछ तो नाम रखना था, किसी से तो हम बुलाएंगे, तो हम सभी का होता है कि हम लोग यहाँ कोई भी जानवर पले तो हम लोग उसका नाम रख देते हैं। तो इसी तरह के लेखिका ने भी उसका नाम क्या रख दिया, Gillu. लेखिका ने फूल रखने की एक हल्की डलिया में रुई बिछाकर तार से खिड़की पर लटका दिया, जो दो साल तक Gillu का घर रहा। तो उनके पास एक टोकरी थी, टोकरी को उन्होंने क्या किया, उसमें रुई बिछा दी। भाई उसको कुछ कोमल चाहिए क्योंकि छोटा सा बच्चा था, तो उसको उसमें रुई बिछा दी और उसे तार से टांग दिया और दो साल तक, अगले दो साल तक जो है वो ही Gillu का घर रहा।
Gillu ने लेखिका का ध्यान आकर्षित करने के लिए वह लेखिका के पैर तक आकर सर से पर्दे पर चढ़ जाता, फिर उसी तेजी से उतरता। तो अब क्या हुआ, लेखिका है भाई, वो अपने काम में बिजी लिखने में आराम से लिख रही हैं, तो वो क्या करता था, धीरे से उनके पैर के पास आता था कि लेखिका सोचे अब मैं हमारे पास आएंगी, तो वो सर सर से खिड़की के पर्दे पर चढ़ जाता, जितनी तेजी से चढ़ता उतनी तेजी से उतर जाता। तो अब जाहिर सी बात है हमारे आसपास कोई ऐसी अटखेलियां करेगा तो हमारा ध्यान अपने काम से हट जाएगा और उसकी तरफ चला जाएगा। तो लेखिका का ध्यान अपनी तरफ करने के लिए वो सारी अटखेलियां करता था कि वो अपना काम छोड़ के मेरे साथ में खेलें। वह दौड़ लगाने का काम तब तक करता जब तक लेखिका उसे पकड़ने के लिए ना उठती। मतलब वो बार बार चढ़ता, बार बार उतरता कि जब तक लेखिका ना आ जाए और उसके साथ ना खेलने लगे। अपनी चमकीली आंखों से लेखिका के क्रियाकलापों को भी देखा करता। भूख लगने पर वह लेखिका को चिक चिक कर सूचना देता, यानी कि जब उसे भूख लगती तो वो क्या करता, लेखिका को चिक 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 करके जो है आवाज देने लगता कि अब मुझे भूख लगी है, मेरे खाने का समय हो गया। Gillu के जीवन का पहला बसंत आया, मतलब अब उसको पैदा हुआ तो उसका पहला बसंत यानी बसंत का मौसम आ गया। अन्य गिलहरियां खिड़की की जाली के पास आकर चिक चिक करने लगी और Gillu भी जाली के पास जाकर बैठा रहता। इसे देखकर लेखिका ने जाली का एक कोना खोलकर गिल्ली को, Gillu को मुक्त कर दिया। तो क्या हुआ, बसंत का मौसम, अब भाई वो जानवर है, उसे अपने साथी चाहिए होते हैं। तो क्या हुआ, बाकी गिलहरी आती, जब देखती कि एक प्राणी हमारे जैसा अंदर है तो वो भी गिलहरी जो है खिड़की के पास आती। अब उसमें जाली लगी हुई थी तो वो चिक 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 करके आवाज देती, Gillu भी जाकर उन खिड़की के पास बैठ जाता। तो महादेवी वर्मा जी को लगा कि अरे भाई इसको भी तो अपने साथी चाहिए, तो उन्होंने क्या किया, एक हिस्सा जाली का खोल दिया कि जाओ तुम बाहर आजाद हो, जाकर अपने मित्रों के साथ खेलो। तब आजाद करते समय गिलहरी उनके महादेवी वर्मा के मन में एक बार भी ये नहीं लगा कि ये चला जाएगा तो आएगा नहीं, ऐसा कुछ उन्होंने फील नहीं किया। और क्या हुआ, वो उसको आजाद, मतलब एक तरीके से उन्होंने खोला तो उन्हें लगा कि हम आजाद कर रहे हैं, वो अपना जीवन जिएगा। लेखिका के कमरे से बाहर जाने पर Gillu भी जाली से बाहर चला जाता। मतलब लेखिका जब तक कमरे में रहती वो उनके साथ खेलता रहता, और लेखिका जैसे ही कमरे से बाहर जाती तो वो अपने मित्रों के साथ खेलने के लिए बाहर निकल जाता था। वह दिन भर अन्य गिलहरियों के साथ उछलता कूदता और शाम होते ही अपने झूले में वापस आ जाता। कहते हैं ना, इंसान चाहे पूरा दिन कहीं पे भी घूमे, लौट के अपने घर ही आता है शाम को। तो वही हाल Gillu का था। Gillu पूरा दिन अन्य गिलहरियों के साथ इधर से उधर खेलता रहता, सब मस्ती करता, लेकिन जैसे ही शाम ढलती वो सीधे लौटकर अपने बिस्तर में चला आता, जो उसका एक छोटा सा डलिया में महादेवी वर्मा जी ने घर बनाया था, वो अपने उस झूले में आकर आराम करता।
लेखिका के खाने के कमरे में पहुंचते ही गिल्लू भी वहां पहुंच जाता और थाली में बैठ जा, जाया कर जाना चाहता। बड़ी मुश्किल से लेखिका ने उसे थाली के पास बैठना सिखाया। वह वहीं बैठकर चावल का एक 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 दाना सफाई से खाता। कहने का मतलब जब खाने की टेबल लगती, जब महादेवी वर्मा जी टेबल पे बैठती तो वो भी जो है तुरंत जाके वो प्लेट पे बैठ जाना चाहता। प्लेट पे ही रखी रहती खाली कि अब उसमें खाना परसा जाएगा, तो वो तुरंत जाकर उसको प्लेट में बैठ जाने की कोशिश करता कि उसको चिकना चिकना लगता, अच्छा सुंदर। तो लेखिका ने उसको बहुत मुश्किल से सिखाया कि उस प्लेट में नहीं बैठना है, अलग बैठना है, बाहर प्लेट के बगल में बैठना है। वो वो सीख गया। फिर जब लेखिका खाना खाया करती तो क्या करती, चावल का एक एक दाना उसको दे देती रहती और वो सफाई से एक एक दाना एक एक दाना खाता रहता। इस तरीके से लेखिका ने उसे बहुत सारी चीजें सिखाई थी कि कैसे हमें रहना है घर के अंदर। गिल्लू का प्रिय खाद्य पदार्थ काजू था, मतलब उसे काजू बहुत पसंद था खाने में। कई दिन काजू नहीं मिलने पर वह अन्य खाने की चीजें लेना बंद कर देता या झूले से नीचे फेंक देता। यानी कि अगर उसे कई दिन तक जो है काजू नहीं दिया जाता तो वो गुस्सा हो जाता, तो खाने की अन्य चीजों को लेता ही नहीं था, या उसके झूले में अगर वो खाने की चीज रख दी जाए तो वो धक्का मार के झूले से नीचे गिरा देता कि मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे पहले काजू दो तब मैं और कुछ खाऊंगा। उसी बीच लेखिका मोटर दुर्घटना में आहत हो गई। तो क्या हुआ, एक बार ऐसी घटना घटी कि उनका एक्सीडेंट हो गया। मोटर दुर्घटना मतलब कार एक्सीडेंट उनका हो गया, जिससे उन्हें कुछ दिन अस्पताल में रुकना पड़ा। उन दिनों में Gillu ने अपना प्रिय पदार्थ काजू लेना काफी कम कर दिया। लेखिका के घर लौटने पर वह तकिए पर सिरहाने बैठकर अपने नन्हे पंजों से लेखिका का सर और बालों को हौले हौले सहलाता और एक सेविका की भूमिका निभाता। तो क्या हुआ, अब लेखिका घर में नहीं थी, सबसे ज्यादा लेखिका उसका ध्यान रखती थी, तो उसने उसको काजू दिया जा रहा था मगर वो लेखिका को घर के अंदर नहीं पा रहा था। तो उसने क्या किया, उसने काजू लेना जो है बिल्कुल कम कर दिया। उसको काजू दिया जाता तो वो बिल्कुल भी लेना पसंद नहीं करता। क्यों? क्योंकि वो हमेशा किसको ढूंढता, लेखिका को, और लेखिका का तो एक्सीडेंट हो गया था और वो हॉस्पिटल में थी, तो वो उनको बहुत मिस कर रहा था, उसने बंद कर दिया। अब क्या हुआ, कुछ दिन बाद जब लेखिका घर आई तो अब गिल्लू वो हमेशा बेड पे रहती, तो गिल्लू क्या करता, वो भी उनके पास जाता और उनके सर और बालों को धीरे धीरे सहलाया करता। वो कुछ कर तो नहीं पाता, लेकिन उसका ये प्यारा सा स्पर्श जो है वो महादेवी वर्मा जी को सही होने में बहुत प्रोत्साहित करता कि वो जल्दी ही सही हो जाएंगी। और इस तरीके से एक सेविका, मतलब उसका जो सेवक करने वाले जो होते हैं ना, वो सेवा कर रहे हैं, ये भाव उनके अंदर था कि जी मेरे पास गिल्लू जो है जैसे एक सेविका के तौर पर हमेशा पास में रहता था।
गर्मियों में वह लेखिका के पास रखी सुराही पर लेट जाता और लेखिका के समीप रहने के साथ साथ ठंडक में भी रहता। तो लेख क्या है, ठंड भाई गर्मी होती थी तो गर्मी में क्या करना होता था, वो लेखिका के पास सुराही रखी रहती थी खा जो है पानी पीने की। तो सुराही कैसी होती है, सुराही ऐसे मटके ऐसे मटका नुमा होती है ऐसे करके ऐसे, और मगर उसका जो मुंह होता है वो लंबा होता है। तो क्या होता था, Gillu इसी के ऊपर ऐसे करके लेट जाया करता था। ये जगह ज्यादा होती थी तो वो यहाँ पर लेट जाया करता था। सिरहाने सुराही रखी रहती थी पानी पीने के लिए, अब वो ठंडी होती थी तो इस तरीके से वो उस पर लेट जाता। और क्या होता कि वो एक तो उसको एहसास होता कि हम लेखिका के पास हैं और साथ में वो ठंडक भी महसूस करता है इतनी गर्मी में। चूंकि गिलहरियों की उम्र दो वर्ष से अधिक नहीं होती, इसलिए उसके जीवन का भी अंत आ गया था। अब सारा क्या हुआ, अब इतना टाइम बीत गया तो अब जल्दी, अब दो साल से ज़्यादा नहीं होता, दो साल होने को आ गए तो जल्दी ही उसका अंत भी आ गया। दिन भर उसने कुछ नहीं खाया पिया, तो मतलब जब उसको होता है ना तो उसने कुछ खाना पीना छोड़ दिया था। अब ये लगता कि वो मृत्यु को प्राप्त होने वाला है तो उसने खाना पीना छोड़ दिया था। रात में वह झूले से उतरकर लेखिका के बिस्तर पर आया और ठंडे पंजों से उसने उनकी उंगली पकड़कर चिपक गया। यानी कि वो अपने झूले से रात में आया और चुपचाप लेखिका की उंगली ठंडे ठंडे पंजों से पकड़कर वहीं चिपक कर लेट गया। लेखिका ने हीटर जलाकर उसे ऊष्मा देने का प्रयास किया। जब उन्होंने महसूस किया कि वो इतना ठंडा है तो उन्होंने हीटर जलाया। हीटर जला के उसको थोड़ी गर्माहट देने की कोशिश करी ताकि वो थोड़ा गर्म महसूस करे, क्योंकि लेखिका को भी एहसास हो रहा था कि वो कुछ बीमार है। परंतु प्रयास व्यर्थ रहा। सुबह की पहली किरण के साथ सदा के लिए सो गया। मतलब सुबह जब लेखिका ने उसको देखा तो वो मृत्यु की मृत्यु प्राप्त कर चुका था, वो मर चुका था। लेखिका ने सोन जूही की लता के नीचे उसे समाधि दी। सोन जूही की एक पीली कली को देखकर लेखिका को Gillu की याद आ गई। तो क्या हुआ, उनके पास में जहाँ उनका भी बगीचा था काफी बड़ा था, तो वहां पर सोन जूही का एक पेड़ था। तो सोन जूही के पेड़ के नीचे ही उन्होंने एक गड्ढा खोद के उसको गाड़ दिया। अब ये जब सारी चीजें हमको जो कहानी लिख रही हैं वो तब लिख रही हैं जब Gillu उनके पास नहीं था। तो जब Gillu उनके पास नहीं था तो ये सारी चीजें यादें उन्हें कैसे आई? उन्होंने वो ऐसे ही एक दिन बैठी खिड़की के पास में बाहर नज़ारे ले रही थी, तो देखा उन्होंने सोन जूही का पेड़ जहां पर उन्होंने Gillu को दफनाया था उसमें एक पीले रंग की कली खिली हुई थी। तो उस पीले रंग की कली को देखकर उन्हें Gillu की याद आ गई थी। तभी उन्होंने ये पूरा जो है गद्य, ये कहानी हमको हमारे लिए लिखी कि हम पढ़ें और जानें कि जानवर भी इंसानों के कितने कितने करीब हो सकते हैं अगर हम उनको प्यार दें।
तो जानवर इंसानों से कहीं ज़्यादा प्यार की भाषा को समझते हैं। जैसे हमने देखा एक गिलहरी जो किसी के पास नहीं जाती, मगर महादेवी वर्मा की वो सबसे प्रिय मित्र बन गई थी, उनके कितने करीब आ गई थी और उनके आहत होने पर भी उसको कितनी तकलीफ हो रही थी। तो यहाँ पर हमने ये पाठ आपको अच्छे से समझाया पूरा कि Gillu में किस तरीके से महादेवी वर्मा के पूरे जीवन में फ़र्क डाला। उन्होंने ये चीज़ समझाई कि जानवर भी कितने ज़रूरी हैं हमारे एनवायरनमेंट के लिए। तो I hope ये चैप्टर आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। हम थोड़ी देर में इसके प्रश्नोत्तर लेकर आपके सामने उपस्थित होते हैं। Thank you, bye bye.